खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
दिल्ली में आम आदमी पार्टी का प्रचार करने के लिए मैदान में उतरेंगे अभिनेता प्रकाश राज, जो कि खुद कर्नाटक से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। सर, आप खुद तो निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन आपने आम आदमी पार्टी को क्यों चुना प्रचार करने के लिए?
क्योंकि यहाँ वो जो काम कर रहे हैं बहुत अच्छे काम कर रहे हैं। वो बहुत खुश होता है कि कोई पार्टी, कोई लीडर्स देश की एजुकेशन के बारे में सोच रहे हैं, गरीबी के बारे में सोच रहे हैं, हेल्थ के बारे में सोच रहे हैं। इस मुद्दों पर इलेक्शन लड़ना है। दिल्ली में जो आम आदमी पार्टी ने काम किया है, look at the results today of the government schools, कितना अच्छा है सुनने के लिए। दे आर इन्वेस्टिंग, एक जनरेशन पे इन्वेस्ट कर रहे हैं कि उनको पढ़ाई दो, so that the generation will come, will have educated people coming and it is equal education, affordable education. ऐसे जो लीडर्स काम करते हैं तो पार्टी से क्या लेन देन है मुझे? अच्छा काम कर रहे हैं तो मैं इस एज ए जिम्मेदारी है कि हम आके उनके साथ दूं।
आ, सर, मुद्दों की आप बात कर रहे हैं, लेकिन बीजेपी का जो चुनावी मुद्दा, एक अहम मुद्दा जो राष्ट्रीय सुरक्षा का है, आप कह रहे हैं कि ये मुद्दा ही नहीं है।
सिर्फ वही एक मुद्दा नहीं है ना। जब पुलवामा अटैक हुआ सो देश की सभी पार्टियां, सब लोग या करेक्ट है, हम पीएम के साथ हैं, जो नेशनल सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट है, बट वही मुद्दा नहीं बन सकता है ना। ये चुनाव है, देश की चुनाव है। सो मोदी जी और बीजेपी शुड टॉक अबाउट जो वादे किए थे वो लोग, है ना, रोजगार के वादे किए थे, बोलो ना क्यों नहीं हुआ, कितना हुआ, किसानों को क्या किए हम, इनके बारे में बात करना है ना, वो नहीं बात कर रहे हैं। तीन महीने से पहले जो मुद्दा, उसको क्यों आप पॉलिटिसाइज कर रहे हो? हमने कहा कि हम गवर्नमेंट के साथ हैं, it is not Modi is not the government, it is देश के साथ हैं हम। नहीं नहीं, आप मोदी से खिलाफ बात कर रहे हैं। सर, मोदी के खिलाफ बात करने का हक तो है हमको, हम उसके बारे में नहीं क्वेश्चन कर रहे हैं, इसको क्यों यूज कर रहे हैं और क्यों हमारा नजर को हटा रहे हैं, जो मुद्दे हैं हम बात करना चाहिए।
देश की जो दोनों बड़ी राष्ट्रीय पार्टियां हैं उनको आपने जोकर कहा, क्या दोनों ही पार्टियों में आपको कोई ऐसा नहीं नजर आता जो प्रतिनिधित्व कर सकता है देश का?
देखिए क्या हाल माहौल बना के रखे हैं यहाँ पे, एक दूसरे को गाली देते हुए। कोई विजन दिख रहा है इन दोनों में? एक पार्टी तो इतने साल में था तो उनके ऊपर हमारा उम्मीद नहीं था, तो एक पार्टी को ले आए। सो उनसे पूछ रहे आप आगे अब पांच साल से, सो वो बोल रहे हैं ना वो क्या कह रहे वो क्या क्या छोड़ो भाई, आपको तो we gave you ultimate majority दिया ना इस देश में, तो आपसे ही पूछेंगे हम। सो ये ये कबड्डी मैच नहीं है, क्रिकेट मैच नहीं है, ये देश की भविष्य है। No, you need to be responsible, we need to need your report card, आपकी विजन चाहिए हमको।
साध्वी प्रज्ञा के कैंडिडेचर को लेकर भी आप काफी मुखर हैं अपनी बात।
Who is साध्वी प्रज्ञा? She is a terror accused. तो you should have some ethics in politics, no? देखिए, कैंडिडेचर होते ही क्या बोल रहे हैं? It is not forget even that. श्राप दिया मैंने हेमंत करकरे को, एक शहीद को, और मैंने बाबरी मस्जिद तोड़ा। क्या उम्र थी? 4 साल थी। क्या बात कर रहे हैं आप? क्या अगर आप पार्लियामेंट में जाके क्या करेंगे? आपको किसी का प-, पसंद नहीं है तो आप श्राप देंगे, और किसी के बारे में पसंद है तो उनको वर देंगे क्या? We don't need such parliamentarians. Let us be serious. 130 crore Indians, 90 crore to vote, only 500 plus parliamentarians. देश के भविष्य के बारे में सोचना है, इन मुद्दों के बारे में बात करना है। आप ऐसे लोगों को कैंडिडेचर देके क्या कहने चाह रहे हैं? ये ठीक नहीं है।
एक आखिरी सवाल, ये जो चुनाव हो रहा है ये लोकसभा चुनाव प्रधानमंत्री चुनने के लिए हो रहा है। आप नरेंद्र मोदी को non residential Indian prime minister कहते हैं, राहुल गांधी की पार्टी को आप जोकर कह रहे हैं, आपको कोई तीसरा विकल्प भी दिखता है जो उस पोजीशन तक पहुंच सकता है?
देखिए, आप पहले ये हम, हमको ये क्यों मानना है कि इलेक्शन प्रेसिडेंट को चूज करने के लिए हो रहा है? Look at the constitution of this country. Common man, आम आदमी प्राइम मिनिस्टर को नहीं चूज करते हैं भाई, कोई मिनिस्टर को नहीं चूज करते हैं, कोई चीफ मिनिस्टर को नहीं चूज करते हैं। We choose our candidate, our representative, ठीक, who will understand our problem, इस, इस एरिया का क्या प्रॉब्लम है, देश के बारे में सोचने वालों को हम, they will come into consensus and choose the elect person. Why should I choose the prime minister? एक आदमी नहीं है।
अरविंद केजरीवाल,
अब देखिए, और मोदी जी का भी बीजेपी के क्या है, पूरा 500 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बोल रहे हैं, वहां के कंटेस्टेंट्स को मत देखो, मोदी जी को देखो। Then he should have stood in all 500 plus constituencies. No, this is not done. This is not democracy. This can not be democracy.
Arvind Kejriwal को आप, अ, ऑप्शन के तौर पर देखते हैं, विकल्प के तौर पर?
अरविंद केजरीवाल जी जो दिल्ली में कर रहे हैं उनका समर्थन कर रहा हूं, and I want him to be one of those voices. Am I talking about a prime minister candidate? No. मैं इनका साथ कह रहा हूं कि मैं इनका साथ देने से मैं, मैं भी ये बोल रहा हूं, ऐसे लोगों को चुनना चाहिए। मैं अरविंद केजरीवाल को तमिलनाडु में चुनने के लिए नहीं बोल रहा हूं, कर्नाटका में चुनने के लिए नहीं बोल रहा हूं, दिल्ली में जो काम किए हैं उनको चुनो।
अभिनेता प्रकाश राज, अ, जो साफ तौर पर ये बात, अ, कहते हुए नजर आ रहे हैं, आज से ही वो आम आदमी पार्टी के, अ, प्रचार के लिए दिल्ली में उतर जाएंगे। उनकी, अ, तमाम अलग-अलग दिल्ली के इलाकों में रैलियां होंगी और इसके साथ ही उनका कहना है कि जो काम आम आदमी पार्टी की सरकार ने दिल्ली में किए हैं उससे वो प्रभावित हैं और इसलिए उन्होंने आम आदमी पार्टी को, अ, चुना है प्रचार करने के लिए। कैमरा पर्सन आदर्श नायर के साथ अंजलि सिंह, ABP News, दिल्ली।